नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 20, 21 और 22 मई तुला राशि के महाराशिफल के बारे में। दोस्तों, यह तीन दिनों की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास और बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं, क्योंकि इन राशि वाले जातकों के लिए जीवन की सबसे बड़ी खुशखबरी एक साथ कई सारे खुशखबरियां की प्राप्ति आपको होने वाले हैं। आपके समाज में आपका मान सम्मान बढ़ने वाला है। समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले आपको इज्जत करने वाले हैं। इसके साथ ही आपका घर बनाने का सपना, वाहन लेने का सपना, नई जगह निवेश करने का सपना और कई क्षेत्रों में भाग लेने के सपने पूरे होंगे। आपको हर जगह शानों और शौकत में शोर सुनाई देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपका भाग्य भी साथ मिलने वाला है। आपके प्रयास भी आपको फल देने वाले हैं। आपके अधूरी इच्छाएं पूरी होंगे। दोस्तों, आप भगवान की कृपा से आपके परिवार में कई खुशखबरियां मिलेंगे। अब आप दिन दोगुनी और रात चौगुनी तरक्की करने वाले हैं। उससे पहले दोस्तों, जो भी माँ शेरा वाली के सच्चे भक्त हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, एक लाइक अभी जरूर करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माँ शेरा वाली जरूर लिखें, ताकि माँ शेरा वाली आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण कर सके। इसलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपके जीवन से जुड़े किन क्षेत्रों से फायदा होगा, किन किन चीज़ों से बचना होगा, आपकी लव लाइफ कैसे रहेगी, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देंगे। और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें, जिससे समय समय पर हमारी नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। दोस्तों, आचार्य चाणक्य जी कहते हैं कि अगर आप बहुत सारी मुसीबतों से गुजर रहे हो, अगर आप बहुत सारी मुसीबतों से गुजर रहे हो तो एक बात हमेशा याद रखें कि सितारे कभी अंधेरे के बिना नहीं चमकते। इसी के साथ मदद मांगने जाओ तो टालते हैं लोग, बात पता लग जाए तो उछालते हैं लोग, बताना मत किसी को अपने घर का हाल, अक्सर मौके का फायदा उठा लेते हैं लोग। इसी के साथ रिश्ता उसी से रखो जो आपको खुशी से अहमियत दे, रिश्ता उसी से रखो जो आपको खुशी से अहमियत दे। किसी के पीछे पड़कर खुद को बार बार जलील करना अच्छी बात नहीं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, इस समय मेहनत और व्यवस्था बनी रहेगी, परंतु आप अपने मेहनत और दृढ़ निश्चय से अपना टारगेट हासिल भी कर लेंगे। यह सपने साकार करने का समय है, जमकर मेहनत करें। घर के रखरखाव संबंधी गतिविधियों में भी ध्यान रहेगा। आपका स्वाभिमान और आत्मविश्वास बना रहेगा तथा अधिकतर समय किसी खास व्यक्ति के सानिध्य और धार्मिक गतिविधियों में व्यतीत होगा। विद्यार्थियों तथा युवाओं को अपने पढ़ाई अथवा करियर से संबंधित किसी समस्या का समाधान मिलने से राहत महसूस करेंगे। निवेश संबंधी गतिविधियों में किए गए प्रयास काफी हद तक सफल भी होंगे। अचानक ही किसी घनिष्ठ व्यक्ति से मुलाकात होने से मन में प्रसन्नता रहेगी। किसी खास मुद्दे पर विचार विमर्श होने के सकारात्मक परिणाम भी मिलेंगे। दोस्तों, आज गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल बनी हुई है। आप अपने किसी कमजोरी को दूर करने का प्रयास करेंगे और सफल भी रहेंगे। मनोवांछित काम पूरा होने से मन में सुकून और खुशी रहेगी। विद्यार्थी और युवा वर्ग अपने पढ़ाई व करियर पर फोकस रहेंगे। किसी खास मित्र अथवा संबंधी से विशेष मुद्दे पर वार्तालाप होगा और उनके सहयोग से आपकी हिम्मत और हौसला बना रहेगा। फोन और मेल द्वारा नई जानकारियां तथा समाचारों की प्राप्ति होगी। बातचीत द्वारा आप अपने काम में करवाने में समक्ष भी रहेंगे। धार्मिक और आध्यात्मिक गतिविधियों में रुचि रहने से आपकी सोच भी सकारात्मक और संतुलित रहेगी। आर्थिक मामलों में बेहतरीन सफलता मिलने की स्थिति बन रही है, इसलिए अपने कार्य को योजनाबद्ध तरीके से करते चलें। दिन की शुरुआत में ही अपने महत्वपूर्ण कार्य संबंधी योजना बना लें, क्योंकि दोपहर बाद परिस्थितियां बहुत ही अनुकूल रहने वाली है। आध्यात्मिक गतिविधियों के प्रति रुझान आपको मानसिक शांति देगा तथा सकारात्मक ऊर्जा का भी संचार होगा। परिवार में आपसी संबंधों के बीच चल रही गलतफहमी दूर होगी और साथ ही कोई लाभदायक सूचना मिलने से मन प्रसन्न रहेगा। और साथ ही कोई लाभदायक सूचना मिलने से मन प्रसन्न रहेगा। किसी भावी लक्ष्य को हासिल करने के लिए किए गए प्रयासों में सफलता मिलेगी और अटके हुए कार्यों में इन दिनों में गति आएगी। दोस्तों, ग्रह गोचर लाभदायक बना हुआ है, सामाजिक दायरा भी बढ़ेगा। दोस्तों, बात कर लेते हैं नेगेटिव की। पारिवारिक व्यवस्था पर बाहरी लोगों का हस्तक्षेप ना होने दें, क्योंकि इस वजह से घर की सुख शांति पर असर पड़ सकता है। युवा वर्ग ध्यान रखें कि जरा सी लापरवाही आपको आपके लक्ष्य से भटका सकती है। घर के बड़े सदस्यों की सलाह और मार्गदर्शन पर अमल करें। लापरवाही और आलस जैसी स्थिति को अपने ऊपर हावी न होने दें, क्योंकि इस वजह से कार्यों को विलंब हो सकता है। अपने स्वभाव में समय अनुसार बदलाव लाना जरूरी है। संबंधों में मधुरता बनाए रखने के लिए धैर्य और समर्पण की भावना होना जरूरी है। दोस्तों, कोई भी योजना बनाने से पहले उस पर गंभीरता से विचार अवश्य करें, क्योंकि भावुकता और जल्दबाजी में लिए गए निर्णय नुकसान दे सकते हैं। और ध्यान रखें कि आपका कोई नज़दीकी मित्र ही आपको नुकसान पहुंचाने की भी कोशिश कर सकता है। बेहतर होगा कि किसी पर भी जल्दी विश्वास न करें। जल्दबाजी और अति उत्साह की वजह से बना बनाया काम बिगड़ भी सकता है, इसलिए धैर्य और संयम से काम लें।
दोस्तों, व्यवसाय पार्टनरशिप संबंधी योजनाएं साकार करने का अनुकूल समय है। इस समय व्यवसाय में कुछ नए प्रस्ताव मिलेंगे। व्यवसायिक कार्य प्रणाली में तथा आंतरिक व्यवस्था में कुछ परिवर्तन लाने की जरूरत है। किसी राजनीतिक व्यक्ति की मदद से आपके कार्य हल हो सकते हैं। व्यवसाय में एक निश्चित रणनीति बनाकर काम करने से सफलता की संभावना बढ़ेगी और अपना पूरा ध्यान मार्केटिंग और काम के प्रमोशन में लगाएं, इससे आपको फायदा मिलेंगे। वहीं बात कर लेते हैं लव लाइफ की। दोस्तों, पारिवारिक माहौल सुकून भरा रहेगा। प्रेम संबंधों में स्थिरता बनाए रखने के लिए प्रयास करने होंगे। घर में सुख शांति का माहौल रहेगा। प्रेम संबंधों में आपके वैवाहिक जीवन में जहर घोल सकते हैं, इसलिए सावधान रहें। पति पत्नी के संबंधों में मधुरता बनी रहेगी। प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो दिमागी काम अधिक रहने की वजह से सिर में भारीपन और थकान महसूस हो सकते हैं। पौष्टिक आहार लें और उचित आराम भी करें। दोस्तों, मौसम के उतार चढ़ाव होने के कारण खांसी जुकाम की समस्या रह सकती है, इसलिए सावधान रहें। थकान और तनाव की वजह से स्वभाव में कुछ चिड़चिड़ापन रह सकता है। ध्यान और मेडिटेशन को अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाएं। ज़्यादा प्रदूषण और भीड़भाड़ वाले स्थान पर जाने से परहेज करें, एलर्जी की समस्या हो सकती है। चलिए दोस्तों, हम बात कर लेते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, शुक्रवार के दिन स्नान निवृत्त होकर कुछ खाए बिना माँ लक्ष्मी को नमन कर स्नान कर स्वच्छ सफेद या गुलाबी वस्त्र का धारण करें। इसके बाद श्री यंत्र व माँ लक्ष्मी के चित्र के सामने खड़े होकर श्री सूक्त का पाठ करें। अगर संभव हो तो कमल का पुष्प माँ लक्ष्मी को अर्पित करें। इससे आपके सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगे। दोस्तों, आप बात कर लेते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग केसरिया है और भाग्यशाली अंक दो है। दोस्तों, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।